हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel NC chemistry Guruji पे। और आज हम बात करेंगे reet C TET level 2 से संबंधित विज्ञान का जो मॉडल पेपर है 33 से रिलेटेड बात करेंगे। और इस मॉडल पेपर में हम बायोलॉजी का जो टॉपिक है पादपों में पोषण, श्वसन, प्रकाश संश्लेषण और उत्सर्जन से संबंधित जो क्वेश्चन हैं उनको हल करेंगे। और अगर आप चाहते हैं केमिस्ट्री से रिलेटेड मॉडल पेपर को वॉच करना तो आप मॉडल पेपर नंबर 1 से 7 तक topic wise model paper watch कर सकते हैं। और इससे पहले के सभी मॉडल पेपर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद होम पेज पर प्लेलिस्ट में जाकर आप बाकी के जो 32 मॉडल पेपर है उनको वॉच कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का model paper number 33। Question number 1 है, अवायवीय अर्थात अनाक्सी श्वसन में एटीपी के कितने अणुओं का शुद्ध लाभ होता है? ए ऑप्शन है 2, बी ऑप्शन है 10, सी ऑप्शन है 6 और डी ऑप्शन है 7। तो इसमें जो ए ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा कि जो अवायवीय श्वसन होता है अनाक्सी श्वसन, उसमें 2 एटीपी अणुओं का शुद्ध लाभ होता है। ए ऑप्शन इसका राइट होगा 2। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, प्रकाश संश्लेषण में ए ऑप्शन है जल का अपचयन व कार्बन डाइऑक्साइड का ऑक्सीकरण होता है। फिर बी ऑप्शन है हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल दोनों का अपचयन होता है। सी ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन तथा जल का ऑक्सीकरण होता है। और डी ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल दोनों का ऑक्सीकरण होता है। तो इसमें जो सी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है यानी CO2, उसका तो अपचयन होता है तथा जल का ऑक्सीकरण होता है। यही फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण के अंदर होता है। वो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सबसे अधिक मात्रा में वाष्पोत्सर्जन किसमें होता है? ए ऑप्शन है वातरंध्रों से, बी ऑप्शन है जल रंध्रों से, सी ऑप्शन है रंध्रों से और डी ऑप्शन है सभी से। तो इसमें जो सी ऑप्शन होगा वो सही हो जाएगा। रंध्रों के द्वारा जो है, यानी जिनको इंग्लिश में बोलते हैं स्टोमेटा, रंध्रों के द्वारा सबसे अधिक मात्रा में वाष्पोत्सर्जन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, प्रकाश संश्लेषण में प्रथम चरण कौन सा होता है? ए ऑप्शन है ग्लूकोज का निर्माण, बी ऑप्शन है एटीपी का निर्माण, सी ऑप्शन है एनएडीपीएच का निर्माण और डी ऑप्शन है सूर्य के प्रकाश के द्वारा क्लोरोफिल का उत्तेजन।
तो प्रथम चरण जो होगा प्रकाश संश्लेषण, उसमें जो डी ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सूर्य के प्रकाश के द्वारा क्लोरोफिल का उत्तेजन, यही प्रकाश संश्लेषण में प्रथम चरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित में से कीटभक्षी पादप नहीं है। प्रश्न में नहीं है पूछा गया है। ए ऑप्शन है अमरबेल, बी ऑप्शन है यूट्रिकुलेरिया, सी ऑप्शन है ड्रोसेरा और डी ऑप्शन है डायोनिया। तो इसमें जो ए ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा, अमरबेल। अमरबेल जो है कीटभक्षी पादप नहीं होता है। इसके अलावा जो यूट्रिकुलेरिया है, ड्रोसेरा है और डायोनिया, ये कीटभक्षी पादपों के उदाहरण होते हैं। तो इसमें ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अमरबेल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन से तत्व सूक्ष्म पोषक तत्व कहलाते हैं? ए ऑप्शन है एम जी, एस, के और पी, बी ऑप्शन है मैंगनीज, मोलिब्डेनम, आयरन और जिंक, सी ऑप्शन है मोलिब्डेनम, पोटेशियम, जिंक और कैल्शियम, और डी ऑप्शन है मैंगनीज, जिंक, कैल्शियम और मैग्नीशियम। तो इसमें जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा कि मैंगनीज यानी एम एन, मोलिब्डेनम यानी एम ओ और आयरन यानी एफ ई और जिंक यानी जेड एन, ये जो होते हैं सूक्ष्म पोषक तत्व कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, क्रेब्स चक्र में बनने वाला पहला और एकमात्र पांच कार्बन वाला यौगिक कौन सा है? पांच कार्बन वाला यौगिक इसके अंदर पूछा है, वो कौन सा है? ए ऑप्शन है फ्यूमेरिक अम्ल, बी ऑप्शन है सिस एकोनिटिक अम्ल, सी ऑप्शन है ऑक्सिलोसक्सिनिक अम्ल और डी ऑप्शन में अल्फा कीटोग्लूटेरिक अम्ल। तो पांच कार्बन वाला यौगिक इसमें पूछा है जो क्रेब्स चक्र में बनता है एकमात्र, वो डी ऑप्शन इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जो अल्फा कीटोग्लूटेरिक अम्ल होता है, यही पांच कार्बन वाला अम्ल होता है जो क्रेब्स चक्र में बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जल रंध्र पाए जाते हैं, मतलब जलरंध्र कहाँ पर पाए जाते हैं? ए ऑप्शन है पत्ती की निचली सतह पर, बी ऑप्शन है पर्ण तट पर, सी ऑप्शन है छाल में और डी ऑप्शन है पत्ती की ऊपरी सतह पर। तो इसमें जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे पर्ण तट, पर्ण तट पर ही जलरंध्र पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहाँ चलता है, यानी कौन से प्रकाश क्षेत्र में होता है? ए ऑप्शन है प्रकाश के बैंगनी व नारंगी क्षेत्र में, बी ऑप्शन है प्रकाश के नारंगी व नीले क्षेत्र में, सी ऑप्शन है प्रकाश के हरे व पीले क्षेत्र में और डी ऑप्शन है प्रकाश के लाल और नीले क्षेत्र में। तो इसमें जो डी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पे कि प्रकाश के लाल और नीले क्षेत्र में प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप सर्वाधिक पाए जाते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित में से किसे या किन्हें पादप की खाद्य फैक्ट्रियां कहा जाता है? इसमें चार चीजें दे रखी है। नंबर एक पे पत्ता, नंबर दो शाखा, नंबर तीन जड़ और नंबर चार तना। अब इसमें ऑप्शन दे रखे हैं। ए ऑप्शन है केवल एक व चार, बी ऑप्शन है केवल एक, सी ऑप्शन है केवल तीन व चार और डी ऑप्शन है केवल दो। तो इसमें जो बी ऑप्शन हो जाएगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पे केवल एक, यानी जो पत्ती होती है, यहाँ पर पत्ता दे रखा है यानी पत्ती, इसको ही पादप की खाद्य फैक्ट्रियां कहा जाता है। इसमें बी ऑप्शन करेक्ट होगा, केवल एक पत्ता। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ग्लूकोज के एक अणु से यानी ग्लूकोज अणु से संपूर्ण ऑक्सीशोषण के बाद, ऑक्सीशोषण की बात यहाँ पर हो रही है, कितने एटीपी अणु प्राप्त होते हैं? ए ऑप्शन है बाईस, बी ऑप्शन है बयालीस, सी ऑप्शन है अड़तीस और डी ऑप्शन है तीस। तो इसमें जो सी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पे कि ग्लूकोज का जो एक अणु है वो ऑक्सीशोषण के बाद, संपूर्ण ऑक्सीशोषण के बाद अड़तीस एटीपी अणु इसमें प्राप्त होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मृतजीवी पादप कौन सा होता है? मृतजीवी पादप, ए ऑप्शन है म्यूकर, बी ऑप्शन है अमरबेल, सी ऑप्शन है नीम और डी ऑप्शन है ड्रोसेरा। तो इसमें जो ए ऑप्शन होगा यानी कि म्यूकर, वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। म्यूकर जो होता है यह एक मृतजीवी पादप होता है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सत्य हैं? कथन एक इसमें दे रखा है, जो जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं वह स्वयं पोषी यानी ऑटोट्रॉफ कहलाते हैं। कथन दो है, जो जीव अन्य पादपों द्वारा संश्लेषित भोजन ग्रहण करते हैं वह विषमपोषी यानी हेटेरोट्रॉफ कहलाते हैं। ए ऑप्शन है केवल दो, बी ऑप्शन है एक व दो दोनों, सी ऑप्शन है केवल एक और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसमें जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर ये बी ऑप्शन एक और दो दोनों ऑप्शन इसमें सत्य है, क्योंकि जो जीव अपना भोजन स्वयं बनाते हैं वो स्वयं पोषी कहलाते हैं और जो जीव अन्य पादपों द्वारा संश्लेषित भोजन ग्रहण करते हैं वो विषमपोषी कहलाते हैं। तो इसमें कथन एक व कथन दो दोनों सत्य है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, पर्णहरित अणु जिसको हम क्लोरोफिल भी बोलते हैं के केंद्र में कौन सा तत्व होता है? ए ऑप्शन है निकिल यानी एन आई, बी ऑप्शन है कॉपर यानी सी यू, सी ऑप्शन है एफ ई यानी आयरन और डी ऑप्शन है एम जी यानी मैग्नीशियम। तो इसका जो डी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। क्लोरोफिल में जो तत्व पाया जाता है केंद्र में वो एम जी होता है, मैग्नीशियम। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, श्वसन मापन का यंत्र क्या कहलाता है? जिससे हम श्वसन मापन करते हैं उस यंत्र का क्या नाम है? ए ऑप्शन है ऑटोमीटर, बी ऑप्शन है पोटोमीटर, सी ऑप्शन है रेस्पिरोमीटर और डी ऑप्शन है ऑक्सीजनोमीटर। तो इसके अंदर जो ऑप्शन राइट होगा वो ऑप्शन है सी ऑप्शन, रेस्पिरोमीटर जो होता है उसी से हम श्वसन का मापन करते हैं, यानी श्वसन मापन यंत्र होता है रेस्पिरोमीटर। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मांसल पादपों का श्वसन गुणांक जिसको बोलते हैं शॉर्ट में आर क्यू का मान कितना होता है? ए ऑप्शन है एक से अधिक, बी ऑप्शन है शून्य, सी ऑप्शन है एक और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो मासन पादपों का जो श्वसन गुणांक होता है वो शून्य होता है। इसमें जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आर क्यू का मान जो होगा मांसल पादपों के लिए वो होगा शून्य। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले बाह्य कारक कौन कौन से हैं? ये इसमें प्रश्न में पूछा गया है। ए ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड की सघनता, बी ऑप्शन है तापमान, सी ऑप्शन है प्रकाश की तीव्रता और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो डी ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी आएगा। इसमें प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के जो प्रभावित करते हैं बाह्य कारक वो सी ओ टू भी होती है, तापमान भी होता है और प्रकाश की तीव्रता भी होता है। डी ऑप्शन करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, पौधों को जो जल प्राप्त होता है वो कौन सा जल होता है? ए ऑप्शन है केशिका जल, बी ऑप्शन है आर्द्रताग्राही जल, सी ऑप्शन है गुरुत्व जल और डी ऑप्शन है बिंदु स्राव से प्राप्त जल। तो इसमें जो ए ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। केशिका जल जो होता है यही पौधों को प्राप्त होता है, यानी वो जल जो पौधों को प्राप्त होता है वो कौन सा है? केशिका जल। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक पोषक तत्व है? ए ऑप्शन है गंधक, बी ऑप्शन है निकल, सी ऑप्शन है कैल्शियम और डी ऑप्शन है नाइट्रोजन। जो प्राथमिक पोषक तत्व है वो डी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। नाइट्रोजन जो होता है एन, ये प्राथमिक पोषक तत्व में आता है। इसके अलावा फास्फोरस और पोटेशियम भी जो है प्राथमिक पोषक तत्वों में आते हैं। तो इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, नाइट्रोजन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से कौन परजीवी है, यानी परजीवी का उदाहरण इसमें पूछा गया है। ए ऑप्शन है जोंक, बी ऑप्शन है जूं, सी ऑप्शन है अमरबेल और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसमें जो डी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी, यानी कि अमरबेल जो पादप होता है, जोंक और जो जूं होती है, ये सभी किसके उदाहरण है, परजीवियों के उदाहरण होते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वृक्षों की छाल में पाए जाने वाले रंध्र क्या कहलाते हैं? ए ऑप्शन है वातरंध्र, बी ऑप्शन है पर्णरंध्र, सी ऑप्शन जलरंध्र और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन, वातरंध्र कहलाते हैं, यानी कि वृक्षों की छाल में पाए जाने वाले रंध्र वातरंध्र कहलाते हैं। वो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जल के प्रकाशिक अपघटन हेतु क्या आवश्यक होता है, यानी कौन सा तत्व आवश्यक है? ए ऑप्शन है जेड एन, बी ऑप्शन है एम एन, सी ऑप्शन है एफ ई और डी ऑप्शन है सी यू. तो यहाँ पर जो बी ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा। एम एन जो होता है, जिसको हम मैंगनीज बोलते हैं, ये जल के प्रकाशीय अपघटन के लिए आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, पादपों को नाइट्रोजन मिलती है, मतलब पादपों को नाइट्रोजन कहाँ से मिलती है? ए ऑप्शन है पत्तियों द्वारा, बी ऑप्शन है तने द्वारा, सी ऑप्शन है फूल द्वारा और डी ऑप्शन है जड़ों द्वारा। तो इसमें जो डी ऑप्शन होगा वो सही हो जाएगा। पादपों को जो नाइट्रोजन मिलती है वो जड़ों के द्वारा मिलती है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादपों में कार्बोहाइड्रेटों के स्थानांतरण के लिए कौन सा तत्व सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है? ए ऑप्शन है जिंक, बी ऑप्शन है लोहा, सी ऑप्शन है बोरोन और डी ऑप्शन है मोलिब्डेनम। तो इसमें जो बी सी ऑप्शन होगा, सी ऑप्शन यानी कि बोरोन जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। बोरोन जो होता है यही कार्बोहाइड्रेट के स्थानांतरण के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व है पादपों में। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका में क्रेब्स चक्र कहाँ पाया जाता है? ए ऑप्शन है माइटोकॉन्ड्रिया में, बी ऑप्शन है हरित लवक, सी ऑप्शन है कोशिका द्रव्य और डी ऑप्शन है केंद्रक। तो इसमें जो ए ऑप्शन होगा वो सही हो जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है इसमें ही क्रेब्स चक्र संपन्न होता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा, माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन जो है दोस्तों शिक्षण विधियों से संबंधित हैं।
उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान सीखने के नीचे दिए गए उद्देश्यों में से कौन सा वांछनीय उद्देश्य नहीं है? नहीं है शब्द इसमें आया है कि वांछनीय उद्देश्य कौन सा नहीं है। ए ऑप्शन है आवश्यक प्रक्रिया कौशल अर्जित करना, बी ऑप्शन है प्रतियोगी परीक्षाओं में अच्छा प्रदर्शन करना, सी ऑप्शन है वैज्ञानिक साक्षरता अर्जित करना और डी ऑप्शन है तार्किक सोच विकसित करना। तो इसमें जो बी ऑप्शन होगा वो सही हो जाएगा। ये वांछनीय उद्देश्य नहीं है। प्रतियोगी परीक्षाओं में अच्छा प्रदर्शन करना ये उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान सीखने के उद्देश्यों में से वांछनीय उद्देश्य नहीं है। तो इसमें बी ऑप्शन सही होगा। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, यदि बालक घर में डॉक्टरी थर्मामीटर में रीडिंग ठीक ठाक पढ़ लेता है तो उसके इस कौशल को क्या कहेंगे? ए ऑप्शन है थर्मामीटर कौशल, बी ऑप्शन है हस्त कौशल, सी ऑप्शन है प्रेक्षण कौशल और डी ऑप्शन है वैज्ञानिक कौशल। तो इसमें जो सी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, प्रेक्षण कौशल। कि जब बालक डॉक्टरी थर्मामीटर में रीडिंग ठीक ठाक पढ़ लेता है तो इस कौशल को हम प्रेक्षण कौशल कहते हैं। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा, ये कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है, रोम, सीपीयू, रैम और विस्तार कार्ड धारण करता है। ए ऑप्शन है मदरबोर्ड, बी ऑप्शन है हार्ड डिस्क, सी ऑप्शन है फ्लॉपी डिस्क और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसका जो ए ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मदरबोर्ड जो होता है यही सब चीज़ें धारण करता है, जिसमें रोम पाई जाती है, सीपीयू होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और रैम होती है और विस्तार कार्ड होता है। तो इसमें जो मदरबोर्ड होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, छात्र कुत्ते को सजीव और पत्थर को निर्जीव बतलाता है तो इसमें उसने किस प्रकार के उद्देश्यों की प्राप्ति दर्शाई है? ए ऑप्शन है कौशल, बी ऑप्शन है अवबोध, सी ऑप्शन है ज्ञान और डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसमें जो बी ऑप्शन होगा वो सही हो जाएगा, अवबोध। जब बालक सजीव और निर्जीव के बारे में बतला रहा है यहाँ पर, तो इसमें जो उद्देश्यों की प्राप्ति होगी वो होंगे अवबोध से संबंधित। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कौन सा स्तर भावात्मक स्तर का पक्ष नहीं है? नहीं है पूछा गया है यहाँ पर, कौन सा भावात्मक स्तर का पक्ष नहीं है? ए ऑप्शन है संगठन, बी ऑप्शन है ग्रहण करना, सी ऑप्शन है विश्लेषण और डी ऑप्शन है मूल्य स्थान। तो इसमें जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। विश्लेषण जो होता है ये भावात्मक पक्ष का नहीं है।
यानी कि ये जो स्तर है विश्लेषण का स्तर, ये भावात्मक पक्ष का स्तर नहीं होता है। तो इस तरीके से दोस्तों आज हमने मॉडल पेपर सोल्व किया। तो मॉडल पेपर कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर क्वेश्चन अच्छे लगे हों दोस्तों तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने जो एल टू science फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इन फ्यूचर भी आपको इसी तरह के मॉडल पेपर मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों।